मेरा नाम दीपेंदर चलकसिया है और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने वाला हूँ कि डारेक्टर बॉनस क्या होता है और इसे कैलकुलेट कैसे करते हैं दोस्तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा यदि आप कैलकुलेशन के प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो अपने साथ एक पेपर और एक पैन लेकर के यदि बैठेंगे तो इसे समझने में आपको बहुत आसानी होगी हम सभी जानते हैं Westje में एक Income होती है जिसे डिरेक्टर बोनस कहा जाता है और ये डिरेक्टर बोनस हमें 20 पर्सेंट के लेवल पे आने के बाद मिलता है लेकिन इसे प्राप्त करने के लिए एक शर्त होती है और ये कम से कम हमें 2000 एक पॉइंट करने पर मिलते हैं 2000 एक पॉइंट की बात करूँ तो ये हम अपने self और group से मिला करके भी कर सकते हैं लेकिन self में कम से कम 40 PV होना ज़रूरी होता है Director bonus point value को भी हम समझने ही कोशश करेंगे जैसा कि हमने हमेशा देखा है कि Director bonus 14% लिखा होता है तो ये Director bonus 14% क्या होता है पहले मैं आपको समझाता हूँ कमपनी का जब closing होती है तो उस महीने के सारे जितने भी PV होते हैं कमपनी उसका 14% निकालती है और उस महीने सारे qualified directors के bonus point को निकालती है और आपस में उसे divide करके Director bonus की point value निकाल लेती है एक उधारन के माद्यम से मैंने इसे समझाने की कोशिश किया है जिसमें आप देख रहे हैं कि 0.85 जो है डारेक्टर बोनस की point value निकाली हुई है लेकिन आज अगर मैं current value की बात करूँ तो 71 पैसा आज की date में डारेक्टर बोनस की जो value है वह 70 पैसा चल रही है इसके बाद हमको डारेक्टर बोनस point निकालना होता है डारेक्टर बोनस point निकालना अगर आप सीख गए तो डारेक्टर बोनस आप आसानी से निकाल सकते हैं डारेक्टर बोनस point निकालने के लिए हमको हमारा जो महीने के जो closing में जो हम PV एकट्टे जो PV होते हैं उसका हमें 6% निकालना होता है 6% इसलिए क्योंकि हमारी शुरुआत जो होती है वो 6% से होती है और हम Bronze Director है As a Bronze Director हमारा जो पहला level होता है हमें 6% के साब से ही Director Bonus Point निकलता है Suppose 4000 PV हमारे इस महीने closing में हुए है तो हम उसका 6% निकालता है जो कि 240 आता है इस Director Bonus Point को आपको 71 पैसे से Multiply करना है जैसे मैंने आपको सामने किया हुआ है कि इस 240 को 71 पैसे से Multiply किया है तो हमको 170 Point मिले हैं इस 170 Point को आपको 18 से Multiply करना है और जो 3060 पैसे आप देख रहे हैं यह आपका Director Bonus होता है 170 को हम 18 से इसलिए कर रहे हैं कि ये जो 18 होता है ये business volume होता है और हमारे याँ एक point के बराबर 18 business volume होता है इसलिए इसे 18 से multiply किया हुआ है यदि आपको अभी calculation नहीं समझ में आई है तो आगे मैं आपको एक बार फिर समझानी कुशिश करता हूँ suppose 5000 PV हमने इस पूरे महिने में हमारा जो business है group के साथ 5000 PV का हुआ है इस 5000 PV का आप 6% director bonus point निकालेंगे पहले आप यदि pen और paper का इस्तिमाल कर रहे हैं बार बार अगर आप paper और pen का use करके आप यदि अपने हाथों से calculate करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से ये समझ में आएगा मैं एक बार फिर बात करता हूँ इस महिने का हमारा total PV 5000 हुआ है इस 5000 PV को हमने 6% director bonus point निकाला हुआ है जो कि आपके सामने 300 director bonus point लिखा हुआ आ रहा है इस 300 को हमने 70 पैसे से multiply कर दिया है 71 पैसे से multiply करने के बाद आप देख रहे हैं कि 213 PV आपके सामने देख रहे हैं इस 213 PV को आप 18 से multiply कर दीजे तो 3834 रुपए जो है आपका director bonus निकालाता है मतलब 5000 PV करने के बाद 3834 रुपए जो है हमारा इस महिने का director bonus आया है चलिए हम इसे दूसर तरीके से भी समझने कोशिश करते हैं आपको पहला तरीका या दूसर तरीका जो भी आपको बहतर समझ में आए आप दौनों में से कोई भी एक इस्तिमाल करके आप director bonus आराम से निकाल सकते हैं जैसे मैंने बात किया कि हमारा टोटल पीवी जो है इस महिने का 5000 हुआ था इस 5000 को आप सबसे पहले इसका business volume निकाल लीजे इस 5000 को आप 18 से multiply कीजे जिसमें 90,000 business volume आपको आएगा इस 90,000 business volume के आप 6% यदि निकाल दें तो 5,400 जो आता है वो आपका director bonus पॉइंट के लाता है इस director bonus पॉइंट को आप 5,400 जो director bonus पॉइंट है इसे आप 71 पैसे से multiply कर दिए तो आपका 3834 रुपए जो है director bonus निकाल आता है दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको से bronze director के level पर director bonus निकालना सिखाया है यदि आप इसे paper पर बार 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 प्रैक्टिस करेंगे तो आप director bonus बहुत ही आसानी से निकालने लग जाएंगे अगले वीडियो में मैं आपके साथ share करूँगा कि as a silver, gold या crown level पर हमारे depth में जब director qualify होते हैं तो हमारे director bonus कैसे मिलता है आपके यदि कोई भी सवाल हो या आपको सुझाव देना चाहते हैं तो नीचे comment box में आप ज़रूर लिख सकते हैं वीडियो पसंद आने पर आप इसे अपनी टीम में ज़रूर शेयर करें यदि आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है हमारे चैनल को तो प्लीज सब्सक्राइब पर क्लिक कर दीजे और एक बेल आइकन दिया हुआ है गंटी का निशान दिया हुआ है उस पर भी जरूर क्लिक